चलिए फ्रेंड, मैं आपको बताने वाला हूँ कि नेहरू युवा केंद्र संगठन के द्वारा क्या काम किया जा रहा है, ठीक है। nyk द्वारा बहुत सारा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा एक काम किया जा रहा है। स्वच्छ भारत अभियान चलाया गया, ठीक है, क्लीन इंडिया। तो क्लीन इंडिया के तहत प्लास्टिक कलेक्शन, प्लास्टिक को कलेक्ट किया जा रहा है और प्लास्टिक को कलेक्ट करने के बाद उसे रिसाइकल बिन में भेज दिया जा रहा है, यानी वो फिर से उसका इस्तेमाल किया जाएगा, उसको रिसाइकल किया जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा काम है नेहरू युवा केंद्र के द्वारा। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में, अलग-अलग गांव में, यानी हर गांव में, प्रत्येक गांव में नेहरू युवा केंद्र के द्वारा एक क्लब बनाया गया है, ठीक है। और उस क्लब के द्वारा एक क्लब में 25 से 30 लड़के और लड़कियां शामिल हैं। सभी के द्वारा प्लास्टिक कलेक्शन, प्रत्येक गांव से प्लास्टिक को कलेक्ट किया जा रहा है और उसे वजन करके, उसे वजन करके उसे रिसाइकल बिन में भेज दिया जा रहा है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, चाहे जितना भी कलेक्ट हो, चाहे एक केजी कलेक्ट हो, दो केजी कलेक्ट हो, हर जगह से, प्रत्येक जगह से, ये आप यहाँ देख सकते हैं, ये सरायकेला झारखंड का है, ठीक है। इस तरह से मैं आपको और भी इमेज दिखा रहा हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं ये सारा जो है प्लास्टिक को कलेक्ट किया जा रहा है नेहरू युवा केंद्र के द्वारा, और इस मंथ ये पूरा चलने वाला है। एक अक्टूबर से लेकर इकतीस अक्टूबर तक चलेगा। एक से लेकर ये पूरे मंथ क्लीन इंडिया, किसके तहत? क्लीन इंडिया के तहत हमारा देश आज़ाद हुआ पचहत्तर साल होने जा रहा है, उसी को लेकर के युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा इस योजना को, इस कार्यक्रम को किया जा रहा है, ताकि लोग जागरूक हो और इस जागरूकता को सीखे, समझे और जाने। क्योंकि जितने भी दुकानें हैं उन सभी दुकानों में जागरूक किया जा रहा है, उन लोगों को बताया जा रहा है कि वहाँ से आपके पास एक कार्टून होगी, उस कार्टून को आप अपनी दुकान के बाहर रखें और जितने भी वहाँ से वेस्ट प्लास्टिक, कागज़ और जितने भी वेस्ट पदार्थ है उन सभी को आप उस कार्टून में रखें और उसे आप अच्छे जगह पे, उसे एक जगह पे या फिर उसे जो कलेक्ट करने के लिए आते हैं उन्हें आप दे दीजिए, या स, या जो नगर से जो एक गाड़ी आती है उस गाड़ी में आप डाल दें, या आप, आप अपने मुखिया से या पंचायत सचिव से आप ये डिमांड कर सकते हैं कि आपके गांव में एक ऐसा लगना चाहिए जहां पे पूरे गांव के लोग उस जगह पे कचरा इकट्ठा करें और उसे प्रशासन या मुखिया उसे उठवा करके वो कहीं ले जाए, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग कर सकते हैं।
ठीक है, यहाँ आप देख सकते हैं ये हर जगह पे पूरे भारत में ये साहिबगंज का है, ठीक है। और मैं झारखंड का निवासी हूँ, मैं भी नेहरू युवा केंद्र से जुड़ा हुआ हूँ और मैं प्रत्येक गांव में जाता हूँ, सबसे पहले मुखिया से, वार्ड से मिलता हूँ और उन लोगों को, उन लोगों से मैं अपील करता हूँ कि आप हमारे साथ रहिएगा, हमारे साथ चलिएगा। और अगर वो नहीं भी आ पाते हैं तो हम उनसे ये ये जो आपको दिख रही है इस पे मुखिया का सिग्नेचर और मोहर होती है कि कितना वज़न है, ठीक है। और उन्हीं के गाइडलाइन के अनुसार हम लोग काम को अच्छे ढंग से करते हैं और सभी वहाँ के युवा, महिला, बच्चे सभी हमारा साथ देते हैं और गांव को स्वच्छ बनाते हैं और सभी दुकानों को ये बताते हैं कि आप एक कार्टून रखिए और हम लोग जो एक मंदिर, मस्जिद और एक जो सरकारी संस्था होती है उस पर हम लोग डस्टबिन का प्रोवाइड करा रहे हैं। और अगर मैदान गंदा दिखती है तो उस मैदान को साफ करके वहाँ के युवाओं को फुटबॉल, जर्सी, वॉलीबॉल ये सब प्रोवाइड कराते हैं और उन्हें खेल के प्रति भी जागरूक किया जाता है। यानी नेहरू युवा केंद्र एक बहुत ही अच्छा संस्था है जिससे आप जुड़ सकते हैं और अपनी सामाजिक कार्य को आगे बढ़ा सकते हैं। सामाजिक कार्य करने में बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड, तो इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि आप इस संस्था से जुड़े या ना जुड़े, आप अपने दिल में ये बनाए रखिए कि हमें सामाजिक कार्य करना है। अगर आप अच्छा काम करेंगे तो आपको सुकून मिलेगा और अगर आप ख़राब काम करेंगे तो आपको पछतावा रहेगा, अच्छे से नींद नहीं आएगी, आपको चैन कभी नहीं आ सकता। तो इसलिए मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से यही बताना चाहूँगा कि आप सामाजिक कार्य करें और खुश रहें, ठीक है। यानी दिन में नहीं तो महीने में एक बार आप अच्छा काम कर सकते हैं। Thank you friend.